हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इसका डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे आपका एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा ना, इसमें आपको क्लियर कैच पे टैप करना है। तो आपका ये जो पेज आएगा इसमें ओके पे टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इसके बाद दोबारा से क्लियर डेटा पे टैप करना है, आपका ये पेज आएगा, इसमें ओके कर देना है, तो आपका ये जो डेटा के यूजर डेटा के सामने वाला जो डेटा है ना, ये भी आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने फोन का एक कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि मोबाइल फोन के ना नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। रीसेट लिखेंगे तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा, reset wifi mobile and Bluetooth का, इसे टैप करना है। आपको जो है इस पेज में नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इसे ओके करना है, तो आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग रीसेट, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन की एपीएन एपीएन सेटिंग रीसेट करनी है। इसके लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ये SIM card and mobile network पे टैप करना है। इसके अंदर आपको अपने फ़ोन की सिम सेलेक्ट करनी है। इसके अंदर आपको नीचे एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का होता है, इसमें नीचे रीसेट पे टैप करना है। नीचे ये देखिए लिखा हुआ आ जाता है रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से एपीएन सेटिंग को भी रीसेट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो इससे हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियाँ आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने इस तरीके का ये अपडेट का बटन अगर दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। अब आपको फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस अगर आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।